महर्षि, कर्म करें या ना करें? कर्म करना अथवा नहीं करना, इस विवाद में मत पड़ो। अपने आप को जान लो, तब देखो कि यह कर्म किसका है किसका है। कर्म को स्वयं होने दो। जब कर्तापन का भाव न रहे तो देखो क्या होता है। श्री भगवान शंकराचार्य ने अकर्म का उपदेश दिया था, किंतु क्या उन्होंने स्वयं भाष्य नहीं लिखे अथवा शास्त्रार्थ नहीं किए? जब तक कर्तापन का भाव है, तब तक उसे अपने कर्मों के फल भोगने ही होंगे। यदि वह अपने को कर्ता नहीं मानता तो उसके लिए कोई कर्म नहीं रहता। जिसने सांसारिक जीवन का त्याग कर दिया, वही संन्यासी है। तो महर्षि, अहम भाव का उदय कैसे हुआ? यह जानना आवश्यक नहीं। वर्तमान को जानो। जब तुम इसे नहीं जानते तो अन्य काल की चिंता क्यों करते हो? जगत तुम में है अथवा तुमसे बाहर। क्या वह तुमसे अलग है? क्या जगत तुमसे आकर कहता है कि मैं हूँ? तो महर्षि, हम किस प्रकार जानें कि वह कर्म हमारा है अथवा नहीं? यदि कर्म का फल व्यक्ति को प्रभावित नहीं करता तो वह कर्म से मुक्त है। तो इसके लिए क्या बौद्धिक ज्ञान ही पर्याप्त है? बुद्धि से जाने बिना उसका अभ्यास कैसे होगा? अतः पहले बुद्धि से जानो, फिर वहीं रुको नहीं, उसका अभ्यास करो। सब लोगों से एक ही प्रकार के कार्य करने की आशा नहीं की जा सकती। प्रत्येक व्यक्ति अपने स्वभाव तथा पूर्व जन्म के संस्कार के अनुसार ही कर्म करता है। ज्ञान, भक्ति तथा कर्म एक दूसरे से संबद्ध हैं। ध्यान करने के लिए आकार अपनी स्वयं की रुचि के अनुसार होता है। इसका उद्देश्य है अन्य आकारों से बचना तथा एक ही आकार में लगना। इससे लक्ष्य की प्राप्ति हो जाती है। प्रारंभ में मन को हृदय में एकाग्र करना असंभव है। इसी कारण इन साधनों की आवश्यकता है। कृष्ण का कथन है कि मेरे तुम्हारे इत्यादि किसी के कोई जन्म नहीं हुए, और बाद में वे कहते हैं कि उन्होंने आदित्य से पहले जन्म लिया था।
अर्जुन को इस कथन में शंका होती है। इससे यह निश्चय हुआ कि हर व्यक्ति अपने विकास के अनुरूप ही ईश्वर की धारणा बनाता है। तुम जागृत अवस्था में स्वयं को देह मानते हो, पर सुषुप्ति में ऐसा नहीं मानते। एक व्यक्ति के शरीर भी तो अनेक परतों में होते हैं। ईश्वर का अनंत सामर्थ्य क्यों न होगा? जो भी मार्ग अपनाया जाए, ज्ञानी पुरुष उसे ही प्रोत्साहन देते हैं, क्योंकि वह मार्ग भी अन्य मार्गों की तरह लक्ष्य तक ले जाता है। तो महर्षि, क्या कर्म के मार्ग में स्वर्ग तथा नरक नहीं है? वहाँ जाने के लिए कोई अवश्य होना चाहिए। वे सब स्वप्न की तरह हैं। हमें स्वप्न में भी स्वर्ग तथा आकाश का आभास होता है। सत्य क्या है? स्वप्न या जागृति? तो इसलिए हमें काम, क्रोध आदि से अपने आप को बचाना चाहिए। संकल्पों का त्याग कर दो। अन्य किसी चीज़ के त्याग की आवश्यकता नहीं। कुछ भी देखने के लिए तुम्हारा होना आवश्यक है। वह आत्मा है। आत्मा नित्य जागृत है। तो क्या महर्षि तीर्थ यात्रा आदि लाभदायक हैं? हाँ। तो महर्षि आत्मा तक पहुँचने के लिए कौन सा प्रयास आवश्यक है? मैं को नष्ट कर देना चाहिए। आत्मा तक पहुँचना नहीं पड़ता। क्या ऐसा कोई क्षण है जब आत्मा नहीं है? यह नित्य नवीन नहीं है। तुम जो हो, वही रहो। जो नवीन है, वह स्थायी नहीं हो सकता। जो सत्य है, वही सनातन है। तो क्या ज्ञान यज्ञ अथवा अन्य यज्ञ क्या हैं ये? इसके लिए अन्य पद्धतियाँ हैं। साधना का उद्देश्य तो ज्ञान की प्राप्ति है। तो क्या महर्षि जीवन मुक्त भिन्न प्रकार के होते हैं? यदि वे बाह्य रूप से भिन्न हों तो भी क्या हुआ? उनके ज्ञान में कोई अंतर नहीं रहता। तो क्या महर्षि एक गुरु का भक्त रहकर भी क्या अन्यों के प्रति आदर किया जा सकता है? गुरु केवल एक ही है, वह शरीरधारी नहीं है। जब तक दुर्बलता हो, तब तक शक्ति की सहायता की आवश्यकता रहेगी। लेकिन महर्षि जे कृष्णमूर्ति के अनुसार किसी गुरु की आवश्यकता नहीं है।
उन्होंने ऐसा कैसे जाना? आत्मज्ञान की प्राप्ति के उपरांत ही ऐसा कहा जा सकता है, उससे पूर्व नहीं। तो महर्षि, आपने परम पुरुषार्थ के पश्चात ही यह अवस्था प्राप्त की है। हम निर्बल आत्माएँ इसके लिए क्या कर सकते हैं? हम अपनी आत्मा में हैं, हम संसार में नहीं हैं। तो ये स्वर्ग नरक क्या है महर्षि? स्वर्ग तथा नरक तुम्हारे साथ साथ चलते हैं। तुम्हारे काम क्रोध ही इनके जनक हैं, वे स्वप्न तुल्य हैं। महर्षि, गीता का कथन है कि यदि भ्रू मध्य में एकाग्र होकर श्वास पर संयम किया जाए तो परम अवस्था प्राप्त होती है। यह कैसे किया जाता है? तुम सदैव आत्मा में हो, आत्मा तक जाना नहीं पड़ता। भ्रूमध्य केवल एक उपासना स्थान है जहाँ एकाग्रता करनी चाहिए। पर आपने तो हृदय को उपासना का स्थान कहा था। हां, वह भी है। तो हृदय क्या है महर्षि? हृदय आत्मा का केंद्र है। आत्मा केंद्रों का केंद्र है। हृदय मानसिक केंद्र का प्रतीक है, शारीरिक केंद्र का नहीं। तो महर्षि, ज्ञान शब्द आत्मज्ञान का द्योतक है। इसी शब्द का प्रयोग साधन के रूप में भी करते हैं, ऐसा क्यों? ज्ञान शब्द को साधन के लिए भी व्यवहार करते हैं, क्योंकि अंत में इसका परिणाम साक्षात्कार है। तो क्या एक व्यक्ति को चाहे उसका ज्ञान कितना ही अपूर्ण हो, उपदेश में प्रवृत्त होना चाहिए? यदि उसका प्रारब्ध उस प्रकार का हो। गीता के सप्तम अध्याय में अर्जुन प्रश्न करता है कि क्या कर्म साधन है? कृष्ण उत्तर देते हैं कि ऐसा ही है, यदि अकर्तापन के भाव से किया जाए तो कर्म साधन बन जाता है। ऐसा ही उन शास्त्र सम्मत कर्मों के बारे में जानो जिन्होंने कर्म का निषेध किया है। उनके द्वारा उन्हीं कर्मों को निषिद्ध ठहराया गया है जो कर्तापन के भाव से किए जाते हैं। कर्मों को त्यागो मत, तुम ऐसा कर भी नहीं सकते।
कर्तापन के भाव को त्यागो, कर्म स्वतः ही होते रहेंगे अथवा कर्म तुमसे छूट जाएँगे। यदि तुम्हारे प्रारब्ध में कर्म करना है तो वे तुमसे होंगे ही, तुम चाहो या ना चाहो। यदि तुम्हारे प्रारब्ध में कर्म नहीं है तो तुम कितने ही आग्रह से उनमें प्रवृत्त हो जाओ, वे होंगे ही नहीं। जनक, शुक आदि अहंकार रहित होकर कर्मरत थे। यश के लिए भी कर्म किया जा सकता है तथा निस्वार्थ भाव से समाज के लाभ के लिए भी किया जा सकता है। फिर भी उन्हें प्रशंसा की इच्छा रहती है, इसलिए वे भी वास्तव में स्वार्थपूर्ण होते हैं। महर्षि, वह एक वस्तु क्या है जिसे जानकर सारे संशय निवृत्त हो जाते हैं? संशयकर्ता को जान लो। संशय किसको होते हैं? यदि संशयकर्ता पकड़ में आ जाए तो संशय उत्पन्न नहीं होंगे। यहाँ संशयकर्ता के परे जाना है। फिर जब संशय करने वाला ही नहीं रहता, तब संशय उदय नहीं होंगे। फिर वे कहाँ से उत्पन्न होंगे? सभी मनुष्य ज्ञानी तथा जीवन मुक्त हैं। उन्हें केवल इस वास्तविकता का भान नहीं है। संशयों को निर्मूल करना ही होगा। इसका तात्पर्य यह है कि संशयकर्ता को निर्मूल करना आवश्यक है। यहाँ संशयकर्ता मन है। तो महर्षि, इसके लिए क्या क्रम है? मैं कौन हूँ, इसकी खोज करो। तो क्या हम इसका जाप करें? तुम यह विचार क्यों करो कि मैं यह हूँ? खोज करने से संकल्प समाप्त हो जाएँगे। तब जो अनिवार्य अवशेष है, आत्मा, वह प्रकट होगी। तो क्या महर्षि हठयोग आवश्यक है? यह भी एक साधन है। यह सदैव आवश्यक हो, ऐसा नहीं है। यह व्यक्ति पर निर्भर करता है। आत्मविचार प्राणायाम से ऊपर है। योग वाशिष्ठ में चूड़ाला शिखिध्वज के अहंकार को मारने के लिए आत्मविचार का परामर्श देती है। प्राण अथवा बुद्धि दोनों को ही संयम में रखने से सत्य का साक्षात्कार हो सकता है। हठ योग प्राण का है, आत्मविचार बुद्धि का है। महर्षि, क्या ज्ञान प्राप्ति के बाद ज्ञानी का कोई व्यक्तित्व रहता है?
वह व्यक्तित्व कैसे रख सकता है? सामान्यतया दैनिक जीवन में भी श्रेष्ठ व्यक्ति किसी कार्य के प्रारंभ से पहले आचमन तथा प्राणायाम का निर्देश देते हैं। कर्म चाहे लौकिक हो अथवा पारलौकिक, इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि मन की एकाग्रता से ही सफलता प्राप्त होती है। महर्षि, मैं नेति नेति, यह नहीं है, यह नहीं है, इसका ध्यान करता हूँ। नहीं, यह ध्यान नहीं है। स्रोत को खोजो, तुमको स्रोत तक पहुँचना ही है। असत्य मैं यानी देह भाव नष्ट हो जाएगा तथा सत्य मैं आत्मभाव की अनुभूति हो जाएगी। मैं वास्तविक मैं से भिन्न नहीं रह सकता। इसलिए कर्मों को निष्काम होकर के करते रहो, साधना को निष्काम भाव से करते रहो।